sarwar bari साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगी कि ये जो सिंबल्स अलॉट किए जाते हैं, एक्चुअली उनका तरीका क्या होता है?
देखिए, दो किस्म के बुनियादी तौर पर उम्मीदवार होते हैं। एक एक वो जिनका ताल्लुक पार्टी से होता है, तो पार्टी के लिए जो निशानात हैं उन उनका तयन करने का बहुत वाज़ेह तरीका है। इसी तरह जो उम्मीदवार हैं वो जो इलेक्शंस एक्ट 2017 है वो मेरे सामने पड़ा है, उसका पूरा एक सेक्शन जो है वो सिंबल्स की अलॉटमेंट के बारे में जो सेक्शन 12 है और दो सौ दो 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 सौ चौदह से लेकर जो दो सौ अठारह है, ये सारे जो सेक्शन हैं ये बेसिकली डील करते हैं विद एलोकेशन ऑफ सिंबल्स।
हम्म।
अब मामला ये है कि ये एक तो अगर हम समझते हैं कि पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है और Election Commission जो है वो जमहूरी इलेक्शंस करवाने पे यकीन रखता है, तो फिर सिंबल जो है वो कहीं नहीं लिखा हुआ है कि Election Commission सिंबल जो है वो लाजमी आ, किसी पार्टी को मजबूर करेगा कि वो यही सिंबल ले, या किसी कैंडिडेट को वो मजबूर नहीं कर सकता कि वो ये सिंबल अख्तियार करे और वो सिंबल ना ले।
ओके। हम्म।
आ, तो एक तो पहली बात ये है कि ये अनडेमोक्रेटिक वे है कि आप ऐसे सिंबल्स कैंडिडेट्स को दें जो वो नहीं चाहते कि वो उनका वो सिंबल होना चाहिए, क्योंकि मेरे लिए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन ये कि पाकिस्तान की आवाम और हर किस्म का जो जो भी सिंबल है उसकी कोई कॉनोटेशन है।
बिल्कुल।
मसला अगर किसी को आप देते हैं सिंबल बोतल, तो पाकिस्तान में बोतल से मुराद शराबी का लिया जाता है, तो एक नेगेटिव है। इसी तरह जूता है तो जूते का भी एक जो इम्प्लीकेशंस हैं उसको समझ जाता है कि ये जूते के बराबर भी नहीं है।
हम्म।
तो ये जितने भी चिमटा है तो चिमटे का एक या हारमोनियम या और बहुत सारे बैंगन, थाली का बैंगन हम कहते हैं, तो लगता है कि Election Commission ने जानबूझकर ऐसे सिंबल्स दिए हैं जिससे जो इम्प्रेशन है वो बहुत बहुत बुरा निकल के आए और जो मुखालफीन है उनको ज़्यादा मौका मिले एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा करने का।
जी। हम्म।
और दूसरा ये है कि ऐसे सिंबल्स दिए जाएं जिनको लोग शनाख्त करने में जिन लोगों को मुश्किल पेश आए, तो दुश्वारी हो।
दुश्वारी हो। हम्म। तो
तो लगता है कि जो ट्रेंड चला आ रहा है अप्रैल 2022 से लेकर अब तक, तो ये भी उसी उसी जो उनकी स्ट्रेटजी है उसका हिस्सा है कि PTI को एक पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड हरगिज नहीं देनी, ना सिर्फ उस उस पार्टी को लेवल कर कर जो बाकी पार्टियां बच जाएंगी उनको लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी, यानी कि जो बाकी पार्टियां बचेंगी उनके लिए वो बराबर माहौल पैदा किया जाएगा, ताकि ये जो एक रुकावट है उनके उनकी नज़र में, पीएमएलएन की नज़र में या पीपल्स पार्टी की नज़र में या ये एएनपी की नज़र में या जेयूआईएफ की नज़र में, जो PTI को समझती हैं कि PTI is not their rival, PTI is their enemy.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक वो एक नैरेटिव है, एक हिडन नैरेटिव जो बनाया जा रहा है कि PTI वर्सेस एवरीबॉडी एल्स। लेकिन PTI के साथ जितने भी सर्वे हो रहे हैं, ओपिनियन पोल आ रहे हैं, उसमें PTI बहुत आगे है।
बिल्कुल।
तो बेसिकली तो ये लगता है कि पाकिस्तान के अवाम एक तरफ है और जो रवायती मौरूसी सियासी जमातें हैं पाकिस्तान की, जो अशराफिया है, वो एक तरफ है।
अच्छा,
तो मेरी नज़र में जो एलोकेशन ऑफ सिंबल्स हैं वो लाफुली नहीं किया जा रहा है, वो जानबूझ के इस तरह के सिंबल दिए जा रहे हैं ताकि और ज़्यादा उनके लिए मुश्किलात पैदा की जा सके।
ऐसे ही है। हम्म। सरवर साहब, बाबर अवान साहब ने ये कहा है कि जिस तरह के सिंबल्स दिए गए हैं वो आर्टिकल 14 की खिलाफ वर्जी है, तो आप भी कह रहे हैं क्योंकि ये गैर कानूनी तौर पे है तो ये आर्टिकल 14 की खिलाफ वर्जी तो हो गई। ये जिस तरह ये सिंबल्स दिए गए हैं तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि उससे पहले कोई बैलेटिंग होती है या रिटर्निंग ऑफिसर अपनी मर्ज़ी का इंतखाबी निशान किसी भी उम्मीदवार को अलॉट कर सकता है?
तो ये कहीं नहीं लिखा हुआ है कि रिटर्निंग जो है वो अपनी मर्जी के सिंबल देगा। अगर दो पार्टियां कहती हैं कि हमें ये सिंबल मिलना चाहिए, दोनों पार्टियां बजिद हैं कि उनको दिया जाए, तो हमारे जो इलेक्शंस एक्ट है, आइन में भी लिखा हुआ है कि जहां इक्वालिटी ऑफ वोट हो तो या एक चीज़ पर हो तो फिर आरओ जो है वो ड्रा भी कर सकता है, निकाल सकता है।
हम्म। हम्म।
और और ये बहुत जगह होता है कि अगर दोनों उम्मीदवारों के वोट बराबर हो बराबर हो तो फिर ड्रॉ किया जाता है। तो मतलब एक कुछ ना कुछ इशारे हमारे अंदर हैं। ये आर्बिट्रेरी डिसीजन पाकिस्तान के लॉ में, आइन में कहीं नहीं है कि वो ज़बरदस्ती कोई फैसला लोगों के ऊपर इम्पोज करेंगे अगर वो ना भी चाहते हो।
हम्म।
ख़ास तौर पर सिंबल की बात है और पार्टी के नाम की बात है, पार्टी के कॉन्स्टिट्यूशन की बात भी देखिए, अगर हर पार्टी जो पाकिस्तान इलेक्शंस एक्ट है जो मेरे सामने है, इसमें भी लिखा हुआ है कि जो पार्टियां हैं उनके अंदरूनी इंतखाबात उस पार्टी के आइन के मुताबिक होंगे और पार्टी के पास राइट है कि वो डेमोक्रेटिक तरीके से अपने आइन में तब्दीली भी कर सकता है। उसमें भी Election Commission को कोई राइट नहीं है ज़बरदस्ती करे कि नहीं आप अपने इलेक्शन हमारे बताए हुए आइन के मुताबिक करें, अपने आइन के मुताबिक ना करें। तो वो क्योंकि वो जमहूरी नहीं रहता, फिर वो एक डिक्टेटोरियल है, एक अथॉरिटेरियन है, वो एक डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं है फिर।
सही सही। हम्म।
तो मुसलसल ये लग रहा है कि पाकिस्तान में 1988 के बाद जो हमने गेन्स की थी, वो लगता है इस इलेक्शन में आकर वो सारी गेन्स जो है, गेन्स हैं जो हमारी आ, कुछ तरक्की की तरफ गामजन हुए थे हम जमहूरी तौर पर, वो बिल्कुल ज़ीरो कर दिया गया है।
बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा सरवर साहब, बैरिस्टर गौहर PTI के जो रहनुमा हैं उनके जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आई कि उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनको इस सारे मामले पर अज़ खुद नोटिस अब ले लेना चाहिए आर्टिकल एक सौ चौरासी बटा तीन के तहत। तो क्या अज़ खुद नोटिस लिया जा सकता है इन सिंबल्स के अगेंस्ट?
देखिए, अब मुझे नहीं पता ये वो पार्टी का राइट है, मेरा तो PTI से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मेरा अपना ख्याल है जिस तरह जिस तरह ये जो अभी सिंबल की जो जो केस था कि PTI की इंट्रा पार्टी इलेक्शंस और उसकी बेस पर Election Commission जिस तरह पार्टी बना और जिस तरह जिसके जो फैसला किया काजी फ़ायज़ ईसा साहब और जो बेंच था और जिस तरह प्रोसीडिंग चली हैं, बहुत सारे अखबारात के एडिटोरियल्स हैं, बहुत सारे जो इंडिपेंडेंट राइटर्स हैं और पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी तादाद जो लोग हैं वो समझते हैं कि जो जब जब PTI के लॉयर्स बात कर रहे थे तो उनको बात भी नहीं करने दी जा रही थी, और जब जब Election Commission के वकील आए तो उनको खुलकर अपना नुक्ता नज़र, अपने आर्गूमेंट जो है वो प्रेजेंट करने का भरपूर मौका दिया है।
हम्म।
तो अब एक ऐसी अदालत से जिसके बाद जिससे उन्होंने आज वो विड्रॉ कर लिया है अपने जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस था और बाकी केसेस थे लेवल प्लेइंग फील्ड का, अब अब उसी अदालत से फिर अगर वो कहते हैं जी वो हम उनको कहते हैं कि वन एटी थ्री फोर के तहत वो कार्रवाई करें, तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होने वाला है।
जी। हम्म।
लेकिन गालिबन शायद उनकी स्ट्रेटजी का हिस्सा है कि इनको एक और मौका दिया जाए, क्योंकि मेरा ख्याल है कि भुट्टो साहब की फांसी के वक्त जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था उसके बाद ये फैसला पाकिस्तान की अदलिया की तारीख में एक स्याह तरीन फैसले के तौर पर याद रखा जाएगा।
हम्म।
और जिस तरह नसीम हसन शाह साहब ने किया था, बाद में उन्होंने माफ़ी मांगी थी, गलत कहा था, तो अब भी यही लगता है कि जो जिस तरह पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर पार्टी है उसको जिस तरह जिस भौंडे तरीके से कॉर्नर करने की कोशिश की जा रही है, इससे कोई पाकिस्तान का भला नहीं होने लगा, पाकिस्तान की अवाम का कोई भला नहीं होने लगा, चंद लोगों का शायद कुछ फ़ायदा हो जाए, किसी को भी इसका फ़ायदा नहीं होगा।
हम्म।
तो इसलिए मेरा अपना ख्याल है कि ये तो खुद अवामी दबाव बढ़ना चाहिए, सिर्फ ये PTI का इशू नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का इशू है। इसलिए पाकिस्तान के अवाम को और जो सोशल मीडिया को आप स्कैन करें तो इस वक्त शर्मनाक किस्म की ट्वीट्स जो हैं वो काजी साहब के बारे में आ रही हैं। और ये बड़ी अफसोस की बात है कि पाकिस्तान के जो चीफ जस्टिस हैं उनके बारे में जिस तरह की सोशल मीडिया कैंपेन चल रही है, यकीनन वो बहुत दुखी दुख होने वाली बात है। लेकिन ये कि जब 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 जजेस और जब हमारी रियासती अदारे और उनके अहलकार एक बहुत पार्टीजन पोजीशन लेते हैं तो फिर अवामी एक रद्द अमल भी एक कुदरती बात है।
सामने आता है, ऐसे ही है। अच्छा बारी साहब, जैसा कि आपने ख़ुद बताया कि किसी भी उम्मीदवार को उसकी मर्ज़ी के बगैर जो है आप कोई भी निशान अलॉट नहीं कर सकते हैं, तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि जितने भी अभी निशानात अलॉट किए गए हैं PTI के उम्मीदवारों को, वो आ, उसके अगेंस्ट अगर जाना चाहें, उसको चेंज करवाना चाहें, तो उसका तरीका क्या होता है?
उसका तरीकाकार तो बड़ा वाज़ेह है कि वो कहें कि ये जो मैंने अभी इलेक्शंस एक्ट की बात की है, ये आपके सामने है, इसमें ये सारे जो तरीके हैं वो दिए हुए हैं और इसमें वाज़ेह तरीका है कि वो आरओ को दरख्वास्त दें कि ये निशान मुझे नहीं चाहिए, मुझे ये जो बाकी निशान नहीं अलॉट हुए उस हलके में, क्योंकि हर हलके में निशानात फ़र्क फ़र्क हो सकते हैं और मैंने लिस्ट देखी है, उस लिस्ट में बहुत सारे ऐसे निशानात हैं, हो सकता है वो किसी को अलॉट ना हुए हो, तो वो कैंडिडेट का राइट है, इट्स अ डेमोक्रेटिक राइट, क्योंकि कहीं नहीं लिखा हुआ कानून में कि RO will impose his will over the candidates.
सही। हम्म। हम्म।
ये कैंडिडेट्स की मर्जी है कि अगर वो सिंबल किसी और को अलाट नहीं हुआ उस हल्के में तो वो वही सिंबल उसको दिया जाना चाहिए जिसके लिए वो दरखास्त कर रहे हैं।
ठीक है, इंतखाबी उमूर के माहिर sarwar bari साहब हमारे साथ मौजूद थे और बहुत डिटेल वो तज्ज़िया भी पेश कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका।